हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study for exam and knowledge में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे माध्य यानी मीन्स कैसे निकाला जाता है। माध्य माध्यिका बहुलक और प्रायिकता पे संबंधित प्रश्नों को देखेंगे, किस तरह से ऐसे प्रश्नों को हल किया जा सकता है। सबसे पहले देखेंगे माध्य कैसे निकाला जाता है। माध्य बराबर होता है दिए गए आंकड़ों का योग बटे दिए गए आंकड़ों की संख्या। जैसे दिया गया है आठ प्राकृतिक संख्याओं का माध्य ज्ञात कीजिए। आठ प्राकृतिक संख्या जो है वह है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये क्या है? आठ प्राकृतिक संख्याएँ हैं। तो इनका माध्य ज्ञात करना है तो इन सभी का योग हो जाएगा दिए गए आंकड़ों का योग बटे दिए गए आंकड़ों की संख्या। तो छत्तीस इन सभी का योग है और आंकड़ों की संख्या कितनी है? आठ है। तो छत्तीस बटा आठ, छत्तीस बटा आठ हो जाएगा चार दशमलव पाँच, यानी प्रथम आठ प्राकृतिक संख्याओं का जो माध्य होगा वह चार दशमलव पाँच होगा। इस तरह से निकाला जा सकता है। और एक प्रश्न और दिया है, एक बाग में लगे कुछ पौधों की लंबाई तीन महीनों के बाद नापी जाती है, उनमें पंद्रह पेड़ों की लंबाई नापी गई है जो निम्नलिखित है। एक सौ सैंतीस, एक सौ चौंतीस सेंटीमीटर, एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस, एक सौ पैंतालीस, यानी पंद्रह पेड़ों की लंबाई सेंटीमीटर में इस प्रकार से नापी गई है। तो सबसे ऊँचे और सबसे छोटे पौधों की संख्या लंबाई ज्ञात करनी है और आंकड़ों का रेंज ज्ञात करना है, पौधों की लंबाई का माध्य ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ये देखेंगे सबसे ऊँचे, तो इसमें सबसे ऊंच, सबसे ऊँचा कौन सा पौधा है, तो यह देख लेंगे इसमें। तो इसमें 148 सेंटीमीटर जो है सबसे ऊँचा लंबा पौधा है। कौन सा सबसे ऊँचा पौधा कौन सा है? 148 सेंटीमीटर जिसकी लंबाई है, उससे ऊँचा कोई भी पौधा नहीं है। और सबसे छोटे लंबाई की जो पौधा है वह 116 सेंटीमीटर है, 116 सेंटीमीटर। तो आंकड़ों का रेंज निकालने के लिए जो होता है बड़े लंबाई, बड़ी लंबाई और माइनस छोटी लंबाई। तो बड़ी लंबाई कितना है? 148 और माइनस कितना हो जाएगा? 116। तो निकल कर कितना आएगा? 32 सेंटीमीटर। या आंकड़ों का क्या हो जाएगा? रेंज हो जाएगा। पौधे की माध्य लंबाई क्या होगी? तो पौधों की कुल लंबाई का योग, यानी जो पंद्रह पौधे के लंबाई दिए गए हैं इनका योग निकाल लेंगे और बटे पौधों की कुल संख्या कितनी है? पंद्रह है, तो बटे के पंद्रह कर लेंगे। कुल योग जब जोड़ेंगे तो दो हज़ार बाईस आएगा और पौधों की संख्या कितनी है? पंद्रह, तो निकल कर कितना आएगा माध्य हमारा? एक सौ चौंतीस दशमलव आठ जीरो। यह होगा माध्य पंद्रह पौधों की लंबाई का। अगर इस तरह से दिया जाए, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है एक जो डाटा है इस तरह से दिया जाए, जैसे तीस घरों का मासिक किराया निम्न तालिका में, निम्न तालिका में दर्शाया गया है। मासिक किराया दिया गया है तीस सौ रुपये, तीस घर हैं, टोटल घर कितने हैं? तीस घर हैं, उनका मासिक किराया दिया गया है। दो घर का मासिक किराया कितना है? मकानों की संख्या तीन सौ रुपये और सात घरों की मासिक किराया पाँच सौ, आठ घरों की मासिक किराया कितना है? छः सौ रुपये, तीन घरों की मासिक किराया आठ सौ रुपये, चार घरों की मासिक किराया पंद्रह सौ रुपये, छः घरों की मासिक किराया अठारह सौ और पाँच घरों की मासिक किराया दो हज़ार रुपये है।
तो इसका माध्य मासिक किराया क्या होगा, इसका माध्य मासिक किराया क्या होगा? तो इसका माध्य मासिक किराया निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, मकानों की संख्या एक तरफ लिख लेंगे, बारंबारता यानी उसका जो घर, जो मकानों की संख्या कितनी है ये लिख लेंगे। उसके बाद मासिक किराया गुणे बारंबारता, मासिक किराया गुणे बारंबारता एफ एक्स निकाल लेंगे। तो बारंबारता पहले एफ जैसे कि दिया गया है तीन सौ, मासिक किराया कितना है तीन सौ दो घरों का, तो मासिक किराया कितना होगा तीन सौ गुणे दो यानी छः सौ रुपये, या एफ एक्स निकल कर आ जाएगा हमारा। उसी तरह से पाँच सौ, पाँच सौ मासिक किराया है सात घरों का, तो एफ एक्स की वैल्यू कितनी होगी पाँच सौ गुणे सात सौ यानी पैंतीस सौ। इस तरह से सभी का हम एफ की वैल्यू निकालेंगे, सिग्मा एफ की वैल्यू और सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू निकालेंगे। तो इन सभी को जो निकालने के बाद इन सभी को क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे, इन सभी वैल्यू को क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे, तो हमारा सिग्मा एफ एक्स निकल करके आ जाएगा अड़तीस हज़ार जो निकल कर आएगा इकाई दस सैकड़ा हज़ार दस, अड़तीस हज़ार सौ रुपये, अड़तीस हज़ार सौ रुपये जो हमारा होगा एफ एक्स निकल कर आएगा। और एफ एक्स कितना है, एफ कितना है, एफ है पैंतीस, तो माध्य बराबर क्या हो जाएगा, माध्य बराबर जो होता है माध्य मासिक किराया बराबर सिग्मा एफ एक्स बटे एफ, तो अड़तीस हज़ार सौ बटे पैंतीस, ये जो मासिक किराया होगा, मासिक माध्य किराया जो होगा वह हो जा हो जाएगा एक हज़ार अट्ठासी दशमलव सत्तावन, एक हज़ार अट्ठासी दशमलव सत्तावन यह मासिक माध्य किराया होगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम बात करेंगे मीडियम की, यानी माध्यमिका कैसे निकाली जाती हैं, माध्यिका कैसे निकाली जाती हैं। तो माध्यिका निकालने के लिए दिए गए आंकड़ों को या तो पहले आरोही क्रम में या फिर आरोही क्रम में हम लोग लिख लेंगे। यदि कुल आंकड़ों की संख्या विषम है तो एन विषम, यदि कुल आंकड़ों की संख्या विषम है तो माध्य माध्यमिका बराबर हो जाएगा बड़े कोष्टक में एक बटा दो एन प्लस वन वे पद का मान, एन प्लस वन वे पद का मान हो जाएगा। यदि आंकड़ों की संख्या सम है तो माध्यिका बराबर हो जाएगा एक बटा दो बड़े कोष्टक में छोटे कोष्टक में एन बाई टू वे पद का मान धन N plus two, N plus two plus one वे पद का मान, इस तरह से निकाला जाएगा। जैसे कि एक उदाहरण दिया गया है, बीस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंक नीचे दिए गए हैं, ये बीस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक है, तो अंकों की माध्यमिका क्या होगी, अंकों की माध्यिका क्या होगी। तो यहाँ पे बीस जो है एक सम संख्या है, बीस क्या है, एक सम संख्या है, तो सम संख्या के लिए यह फार्मूला लगेगा माध्यमिका बराबर एक बटा दो, तो माध्यमिका बराबर एक बटा दो बीस प्लस दो में पद का मान प्लस बीस प्लस दो प्लस वन में पद का मान। तो इसको जब हल करेंगे तो एक बटा दो कोष्टक में हो जाएगा दस वें पद का मान प्लस ग्यारहवें पद का मान, दसवें पद का मान लिख लेंगे हम लोग यहाँ पे। आरोही क्रम में लिखने के बाद यहाँ पे देखेंगे दसवां पद पर कौन है, तो दसवां पद पर हमारा क्या है पचहत्तरवां, पचहत्तर क्या है दसवें पद पर है, और ग्यारहवें पद पर कौन सा है ग्यारहवें पद पर पचासी है। ग्यारहवें पद पर क्या है? पचासी है। तो एक बटा दो पचहत्तर प्लस पचासी, इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा? अस्सी। तो यह क्या हो जाएगा हमारा अंकों का माध्यमिका। यह क्या निकल कर आया? अंकों का माध्यमिका निकल कर आ गया। अब बात करेंगे हम लोग बहुलक का। बहुलक दिए गए आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाला जो संख्या होता है वही क्या होता है? बहुलक कहलाता है। वही क्या कहलाता है? बहुलक कहलाता है। जैसे दिया गया है, एक जूते की दुकान पर निम्नलिखित माप के जूते बिके हैं। छः नंबर के हैं, सात नंबर के, आठ नंबर के, फिर सात नंबर के, छः नंबर के, पाँच नंबर के, आठ नंबर के। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है, कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है। तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग छः जो है कितनी बार आया हुआ है, छः इस संख्या में केवल एक बार है। सात कितनी बार है? तो सात एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, चार बार सात आया हुआ है। इसके बाद देखें कि आठ कितनी बार है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार, चार बार आठ भी है। नौ कितनी बार है? तो नौ जो है एक बार, दो बार, तीन, चार, पाँच, छः, यानी छः बार। नौ सबसे ज़्यादा अधिक बार संख्या आई, आई हुई है यहाँ पे। अगर इसमें हम काउंट करेंगे हम लोग तो नौ सबसे अधिक बार आई हुई संख्या है। तो नौ क्या है? दिए गए आंकड़ों का बहुलक कहलाएगा। क्या कहलाएगा? बहुलक कहलाएगा। दस भी देखेंगे हम लोग तो दस बहुत दो बार आया हुआ है। दस कितनी बार आया हुआ है? दो बार आया हुआ है। तो यहाँ पे नौ दिए गए आंकड़ों क्या है? बहुलक है। इसके बाद बात करेंगे प्रायिकता की। प्रायिकता संबंधित एक प्रश्न का, ताश के बावन पत्तों की गड्डी में से एक पत्ता खींचा जाता है तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इक्का होने की संभावना कितनी है। ताश की गड्डी में इक्का होने की संभावना कितनी है? यह हमको पता है कि ताश की गड्डी में चार इक्के होते हैं। ताश की गड्डी में कितने इक्के होते हैं? चार इक्के होते हैं। एक पान का इक्का होता है, एक हुकुम का इक्का होता है, एक ईटा का और एक, एक और इक्का होता है, चिड़िम का इक्का होता है। तो अतः ताश के पत्ते में कितने इक्के होते हैं? चार इक्के होते हैं। अतः निकाले गए पत्ते में इक्के होने की प्रायिकता कितनी होगी? ताश के कुल पत्तों की संख्या कितनी होती है? बावन होती है। कितनी होती है? बावन होती है। तो प्रायिकता पी बराबर होता है अनुकूल स्थिति बटे कुल स्थिति। तो अनुकूल स्थिति कितनी है? चार, चार इक्के होते हैं और कुल स्थिति कितनी है? बावन है। तो एक बटा तेरह इक्का आने की संभावना कितनी है? एक बटा तेरह। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.